जय हिंद, वंदे मातरम। बहुत सारे युवा बहुत समय से कमेंट कर रहे थे, सर जो प्रथम प्रश्न पत्र है आपने उसका वीडियो नहीं डाला कि पिछली बार जो प्रश्न आए थे क्या उनसे संबंधित ही प्रश्न आएंगे, क्या कोई दूसरे आएंगे, क्या मॉडरेट प्रश्न आएगा, मतलब आएगा कैसा। कहने का तात्पर्य ये था उनका कि इस बार क्या सिलेबस थोड़ा सा चेंज हो सकता है, पिछली बार में जो प्रश्न आए थे उनसे कुछ परिवर्तित हो सकते हैं। तो जितने भी हमारे भाई हैं सभी लोग जुड़ जाएं और इस वीडियो को सभी भाइयों तक पहुंचाएं। इसके पहले मैं आप लोगों से एक अनुरोध और आग्रह करना चाहता हूं कि बहुत सारे बंदे मुझे कॉल करते हैं तो वो ये नहीं जानते कि मैं कहाँ हूँ, किधर हूँ। कई बार मैं हॉस्पिटलाइज भी होता हूँ, यानी कि किसी को देखने गया हॉस्पिटल में, या मैं ग्राउंड में हूँ, या फिर मैं स्वयं किसी से बात कर रहा हूँ, या मैं हो सकता है किसी क्लास में हूँ। आप लोग कभी भी सीधा मुझसे प्रश्न छोड़ देते हैं, तो कृपया ऐसा ना करें। अगर आपको मुझसे बात करनी तो सबसे पहले बात करने का तरीका होता है। आप हमसे पूछ सकते हो क्या श्रीमान जी आप अभी फ्री हैं, क्या आपके पास समय है, अभी मैं आपसे बात कर सकता हूँ। एक तो एक चलो तरीका हो गया। आप सीधा प्रश्न छोड़ दोगे तो हो सकता है कि मैं पता नहीं किस मूड में हूँ उस समय, क्या चिंता है, क्या अवसाद है, या मैं कौन सा कार्य कर रहा हूँ, मेरा चित्त कहाँ है। तो कई बार ऐसा होता है कि मेरे मेरे द्वारा भी गलत लैंग्वेज का यूज हो जाता है, यानी कि मैं भी गुस्से में कुछ बोल देता हूँ कभी-कभी। तो उन युवाओं से मैं क्षमा मांगना चाहता हूँ जिनके साथ कभी-कभी ऐसा हो जाता है, क्योंकि देखो महाराज, जब 50 फ़ोन किसी के पास आ जाते हैं लगातार, तो आपको पता है कि रेडिएशन कितना दिमाग में बढ़ता है, चिड़चिड़ापन शुरू हो जाता है, बहुत सारी समस्याएं होती हैं। तो अगर किसी को बुरा लगा हो मेरी बात का तो मैं सभी से क्षमा मांगता हूँ। लेकिन मैं आप लोगों से कहना चाहता हूँ, बात करने का तरीका होता है, आप पूछ सकते हो कि श्रीमान जी क्या मैं अभी बात कर सकता हूँ, अगर मैं फ्री हूँ तो आपके हर एक प्रश्न का मैं बहुत अच्छे से जवाब दे सकता हूँ। जितनी हम आपकी हेल्प कर सकते हैं उतना हम करने का प्रयास करते हैं। बहुत सारे बंदे ऐसे थे कि हमसे बोले गुरुजी हमारे पास कुछ है नहीं, हम कैसे तैयारी करें। तो हर संभव हमने उनका प्रयास किया कि उनके साथ जितना अच्छा हो सकता है उतना अच्छा हम लोग करें। चलो अब हम बात करते हैं अपने मुद्दे की बात, जिसके लिए मैं आज आया था। बहुत सारे प्रश्न हैं आपके, उन पर मैं बात करूंगा। सबसे पहले हम पेपर के पहले कुछ बातें हैं उनको समझ लेते हैं, जान लेते हैं। इसके बाद फिर जो प्रथम प्रश्न पत्र है उस पर हम लोग महाराज सम्मिलित रूप से आप और हम सभी महाराज पे चर्चा करेंगे। देखो Bundelkhand Academy एक परिवार है, अब हमारा परिवार बड़ा होता जा रहा है तो बहुत सारे कॉल भी आते हैं और कॉल उठाने वाला मैं ही होता हूँ, क्योंकि अगर कोई ऑफिस बॉय या कोई किसी दूसरे को मैं फ़ोन पकड़ा भी दूंगा, किसी को अगर कोई उठाता भी है तो वो आपकी बात का जवाब नहीं दे पाएगा, क्योंकि जो प्रश्न आप पूछना चाहते हो महाराज डिग्री से संबंधित या विषय से संबंधित, अप्लाई से संबंधित या पोस्ट से संबंधित, महाराज कुछ भी आप पूछ रहे हो तो उसका जवाब मेरे पास ही होता है, उनके पास नहीं होता। तो इसलिए सारे कॉल मैं ही उठाने का प्रयास करता हूँ, भले ही दो दिन में मैं आपको कॉल करूँ लेकिन कॉल आपके पास जरूर जाता है। इसलिए आप थोड़ा ध्यान रखें। सबसे अच्छा तरीका है आप मुझे पहले व्हाट्सएप पर मैसेज करें, फिर आप कॉल करें, तो मैं थोड़ा समझ लेता हूँ, मैं आपका सीधा उत्तर दे दिया करूँगा। ठीक है मैम, चलो हम बात करते हैं आज जिसके लिए मैं आया था। मैं कुछ चीज़ लिख के आया हूँ आप लोगों के लिए।
पहला प्रश्न है कि पेपर का लेवल गुरुजी कैसा होगा। बहुत सारे बंदों ने मुझे पूछा है कि पेपर का लेवल कैसे होगा। मैं दो तीन दिन महाराज इस पर मैंने काम किया और बहुत सारे पेपर देखे पिछले, और मुझे कोई अंतर समझ में नहीं आया। यानी कि कहने का मतलब ये है, अगर आपका प्रश्न ये आ गया कि बनावली हड़प्पा सभ्यता कहाँ है, तो पिछली बार ये भी आया था कि भैया जो हड़प्पा सभ्यता है इसकी खोज किसने करी। तो कहने का मतलब है कि कोई भी सिलेबस चेंज नहीं हो रहा है, प्रश्न उसी से पूछ रहे हैं। वो हो सकता है कि इस बार आपसे पूछ लें कि लोकसभा में चयनित होने की आयु कितनी है निर्वाचन की, यानी कि आप जब खड़े होते हो इलेक्शन में तो उसमें आपकी आयु कितनी होनी चाहिए। हो सकता है अभी अगली बार वो राज्यसभा की पूछ लें। विषय वही है, विषय वही है, विषय उसी के रहेंगे, कोई सिलेबस चेंज नहीं हुआ है। अगर हम पेपर की लेवल की बात करें तो हमारा पेपर एवरेज रहेगा आपका, ना ज़्यादा कुछ बदलेगा और ना ना ज़्यादा उसमें कुछ ऊंचाई देंगे, यानी कि ज़्यादा कठिन देंगे। जो पेपर नॉर्मल आ रहा था वही पेपर आएगा। देखो महाराज, पहले बात समझने की ये है, एक बात और ध्यान रखना मैं आप लोग को बता देता हूँ। अब ये लोग क्या करने लगे, हर एक स्टेज पर, हर एक स्टेप पर या हर एक पोजीशन पर या फिर हर एक अपना स्टेप पूरा करने के बाद, जैसे इन्होंने फिजिकल पूरा किया महाराज, इसके बाद ये लोग मेरिट बना रहे हैं, इसके बाद ये आपका मेडिकल कंप्लीट करेंगे, फिर साक्षात्कार बुलाएंगे, फिर भी ये लोग मेरिट बना रहे। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि हमसे ही कुछ गलतियां होती हैं, हम ही Notification को अच्छे से समझते नहीं हैं, फिर बाद में परेशान होते हैं। पहले Notification को अच्छे से पढ़ें। ये लोग अब महाराज हर एक स्टेज पर आपका मेरिट बना रहे हैं। अब मेरिट कैसी बना रहे हैं, कैसी, उस पर चर्चा कर लेते हैं। देखो धर्मशास्त्र में अगर आपके 50 नंबर भी हैं वो आपको बुलाएंगे, ध्यान रखना, वो आपको बुलाएंगे, लेकिन बात वही है कि आ, उनके बुलाने से आपका भला नहीं होने वाला, आपका भला होगा जब नंबर अच्छे होंगे महाराज। दूसरी बात यह है, पिछली बार बहुत सारे बंदे कट आउट हो गए थे, यानी कि फिजिकल मेडिकल के बाद भी उनको नहीं बुलाया गया साक्षात्कार में। कारण वही था, उनके नंबर बहुत ज़्यादा वास्तव में कम थे। दूसरी बात ऐसे है, कई बंदे फिजिकल मेडिकल में नहीं बुलाए जाते क्योंकि वो सामान्य ज्ञान में फेल हो जाते हैं सबसे ज़्यादा। बहुत सारे बंदों के ऐसे नंबर थे बहुत अच्छे धर्मशास्त्र में, लेकिन सामान्य ज्ञान में महाराज वो 20% सही नहीं कर पाए, उनका करियर चौपट हो गया या उनके हाथ से वो मौका निकल गया। इसलिए आज मैं चर्चा करूंगा कि आपके मैं 25% कैसे सही करा दूं। ध्यान रखना, यह वीडियो बड़ा इंपॉर्टेंट होने वाला है। जितना हो सकता है इस वीडियो Share करें अपने मित्रों के साथ, अपने दोस्तों के साथ, और इस पर विचार चिंतन जरूर करना है। देखो महाराज, हम अभी पढ़ाई तो नहीं करा पाएंगे आपकी, लेकिन मैं आपको संकेत रूप में बहुत बड़ा एक संदेश देना चाहता हूँ, जो समझदार होगा वो समझ जाएगा महाराज। इसके बीच में भी एक बात और करना चाहता हूँ, जैसे ही आपका पेपर होगा आपको फुल कॉन्फिडेंस है कि मेरे सामान्य ज्ञान के बहुत अच्छे पेपर गए हैं, यानी कि मेरा पेपर बहुत अच्छा गया है, मेरे नंबर बहुत अच्छे हैं, धर्मशास्त्र का मेरा नंबर बहुत अच्छे हैं। आप लोग घर पे बिल्कुल ना बैठे, तुरंत तैयारी में लग जाए महाराज। ध्यान रखना, इस बार जो साक्षात्कार हुआ था, मैंने बहुत सारे बंदों से बड़ी मेहनत से बहुत सारे प्रश्न इकट्ठे किए हैं और उन पर हम लोग तैयारी आपकी कराएंगे। इसलिए आप एग्जाम देने के बाद साक्षात्कार की तैयारी में जुड़ जाना, फिजिकल की तैयारी में जुड़ जाना। और अगर आप इस बार अगर साक्षात्कार में पहुंचे तो फिर आपको चिंता ही नहीं है, क्योंकि आप फिजिकल भी निकाल लोगे, मेडिकल भी निकाल लोगे, बस बात आएगी आपके साक्षात्कार की। इसलिए आप महाराज बिल्कुल भी निसंदेह आप अपनी तैयारी जारी रखें, बिल्कुल भी इसमें कोई आलस ना रखें महाराज। दूसरा प्रश्न था कि पेपर हल कैसे करना है। देखो महाराज, पॉइंट फाइव की आपकी माइनस मार्किंग है, अगर दो क्वेश्चन गलत करोगे तो एक सही आपका काट दिया जाएगा, मतलब यही है महाराज। पॉइंट फाइव का मतलब है कि दो गलत करोगे तो आपका जो सही था एक वो काट दिया जाएगा। इसका मतलब है एक का मतलब होता है दो नंबर आपके काट दिए जाएंगे, सीधी सी बात यही है महाराज। पेपर आएगा आपका पचास नंबर का, पचास पचास नंबर के दोनों आएंगे, उसमें पॉइंट फाइव की माइनस मार्किंग है। ऐसे ही अगर कभी फ्यूचर में ऐसे कभी कभी पॉइंट टू फाइव की माइनस मार्किंग लगी है महाराज, है ना, तो उसमें क्या होता था कि चार गलत होते थे तो एक अंक काट दिया जाता था, लेकिन इसमें पॉइंट फाइव की लगाई है तो पेपर को थोड़ा सा संभल के करना है, देखो घबराना नहीं है, ध्यान रखना है। मैं हमेशा बंदों से बोलता हूँ कि एक प्रश्न को दो बार पढ़ो, समझो महाराज। कभी कभी क्या होता है, कोई में उत्तर में कोई नाम दिख जाता है जो कुछ ज़्यादा ही प्रचलित है, हम लोग हड़बड़ा के उसको टिक कर देते हैं, फिर आप सही नहीं कर सकते, ध्यान रखना। तो इसलिए मैं आपसे बोल रहा हूँ कि प्रश्न को दो बार तीन बार पढ़ो, आराम से करो, बहुत समय होता है आपके पास। देखो सामान्य ज्ञान की मैं बात करूं तो सामान्य ज्ञान में ज़्यादा कलम आपको चलाने की आवश्यकता नहीं है। आपको लगता है पच्चीस से अट्ठाईस मिले, एक्यूरेट बिल्कुल सही है, फिर आप गलत मत छेड़ना, जिससे बीस से नीचे ना हो पाए महाराज, बीस से ऊपर रहेंगे फिर पूरी मेहनत करना है हमको। किसमें, धर्मशास्त्र के पेपर में एक एक कदम आपको फूक फूक कर रखना है, क्योंकि एक एक पॉइंट से आपकी मेरिट बनती है, वो आपको नहीं दिखाई देती, ध्यान रखना। वो बोर्ड को वालों को उसकी महत्ता पता होता है, वो आपको पता नहीं रहता। इसलिए बिल्कुल सोच समझ के हमको टिक मारना है, कंप्यूटर पे अच्छे से काम करना है और समय की बचत के साथ बहुत सारा समय लेके हमको काम करना है, इस पर भी फोकस करना है, ठीक है। एक बात और बताना चाहता हूँ, एक बंदे ने मुझसे प्रश्न पूछा, गुरुजी अगर कोई व्यक्ति एमाल करता है, दारू पीता है या गुटखा खाता है तो भर्ती होने के बाद क्या कुछ दिक्कत आ सकती है? ध्यान रखना महाराज, बहुत सारे धर्मगुरुओं से हमारी बात होती रहती है, वो सीधा बोलते हैं बहुत अपमानित किया जाता है। अगर कोई बंदा दारू पीता पकड़ा गया, वो भी आर्मी धर्मगुरु की पोस्ट पर, अब मैं ज़्यादा बात नहीं करूंगा महाराज खुल के, उसने मुझे ऐसी बात बताई कि मैं आपसे कह नहीं सकता महाराज, बहुत बुरी बदनामी होती है। सीओ साहब बोलते हैं इसको मारो, इसको भगाओ यहाँ से, इसको लात मारो, ऐसी भाषा का प्रयोग करके बंदे ने मुझे बताया है गुरुजी इतना अपमान होना पड़ता है। और फिर उसका बात सही भी है महाराज, जिस पोस्ट पर आप हो उस पोस्ट की मर्यादा रखने का आपको जो कर्तव्य मिला है उसको तो पूरा करो कम से कम। आपको उस पोस्ट का धर्म का जो धर्म का जो कार्य है आप वो करने जा रहे हो उस पोस्ट के अंतर्गत, और आप उसके जस्ट विपरीत कार्य कर रहे हो, यानी कि ऐसा काम तो जीडी वाला भी नहीं कर सकता महाराज ओपन, ध्यान रखना। और अगर आप कभी दारू पीते पकड़े गए, मदरा पीते पकड़े गए महाराज, या आपने तम्बाकू गुटखा कुछ भी ओपनली कोई चीज़ वायरल होती है आपकी, या सीओ साहब के पास पहुंचती है, तो आपकी बेइज्जती होती है बहुत ज़्यादा, ध्यान रखना। फिर आप नौकरी तो करते रहोगे लेकिन वैल्यू नहीं रहेगी, और बिना सम्मान के धर्म गुरु का कोई जीवन जीवन नहीं होता है मेरी दृष्टि में महाराज। तो इसलिए विशेष ध्यान रखना। कई लोगों को हैबिट होती है, लुका छुपी करके पीते रहते हैं, भले ही आप सोचो कि ऐसे बंदे भर्ती नहीं हो सकते, ऐसे बंदे भर्ती हो सकते हैं, बिल्कुल हो सकते हैं, ध्यान रखना। दो ज्ञान अलग बात है महाराज जी का, आपका एम आर एब अलग चीज़ है, ध्यान रखना।
आपके दुर्गुण अलग चीज़ है, ज्ञान अलग चीज़ है। दुर्गुणों का असर पड़ता है आपके ज्ञान पर, मैं मानता हूँ, लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि आपकी कुछ शैलियाँ अच्छी होती हैं, इससे आप भर्ती हो जाते हो, फिर बाद में बड़ी दिक्कतें आती हैं, इसका भी विशेष ध्यान रखना। चलो आज हम बात करेंगे जो पिछली बार जो प्रश्न आए थे उन पर चर्चा करेंगे। तो एक प्रश्न आया था आप लोगों का कि राष्ट्रपति को चुनाव कौन करता है, कैसे होता है, यानी कि कहने का मतलब है कि पिछली बार दो बार का मैं बता रहा हूँ कि जो प्रश्न आए थे उन्हीं से संबंधित है, आगे पीछे कुछ भी नहीं किया हमारे, वही राष्ट्रपति, वही प्रधानमंत्री, वही लोकसभा, वही राज्यसभा, ऐसे भी वो प्रश्न पूछ रहे हैं, बिल्कुल सामान्य प्रश्न पूछ रहे हैं। तो प्रश्न आपका ना, जो प्रश्न, जो आपका प्रश्न पत्र है वो ना तो हाई होने वाला है ना लो होने वाला है, वो एवरेज आएगा महाराज। और मैं फिर से बोल रहा हूँ, जिन बंदों की कोई तैयारी नहीं है या जिन्हें कोई स्वयं पर संशय लगता है तो वो दो तीन साल पीछे के प्रश्न पत्र देख लें और उन्हीं से संबंधित थोड़ी बकाया बकाया चीज़ें, इंपोर्टेंट इंपोर्टेंट चीज़ें पढ़ लें, उनमें से वो उनका फंस जाएगा। ठीक है, जैसे मैं नवग्रहों की बात करूँ तो नवग्रहों में शुक्र ग्रह का बहुत ज़्यादा प्रश्न पूछा जाता है, उसको पढ़ लो। सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है, नॉर्मल प्रश्न पूछ रहा हूँ, छोटा बड़ा पढ़ लो महाराज, सबसे बड़ा सागर कौन सा है, ऐसी चीज़ें पढ़ लोगे तब भी आप सामान्य ज्ञान में आराम से पास हो सकते हो। करंट अफेयर्स छोड़ के, करंट, करंट अफेयर्स तो आपको साथ में लेके चलना ही पड़ेगा। ठीक है, तो राष्ट्रपति का चुनाव कैसे होता है, देखो प्रभु कई प्रकार की, अब इस ज़्यादा मैं उत्तर तो नहीं दे पाऊंगा, लेकिन थोड़ा सा समझाने का प्रयास करता हूँ आप लोगों को। आपको पता है कि राष्ट्रपति जो निर्वाचन, एक निर्वाचन मंडल द्वारा इसका इलेक्शन होता है, जिसके सदस्य संसद के दोनों सदनों और राज्यसभा की विधानसभा के निर्वाचित सदस्य होते हैं, जिसमें दोनों उसके लिए वोटिंग करते हैं। हम कह सकते हैं हमारा जो स-, जो लोकसभा के सदस्य हैं और विधानसभा के सदस्य हैं, ये उनको वोटिंग करते हैं। उसके बाद जो निर्वाचन आयोग है फिर वो फैसला करता है कि कितने वोट इनको मिले हैं इनके समर्थन में, उस हिसाब से राष्ट्रपति का पद मनोनीत किया जाता है। इसमें आज देखा जा, देखा जाएगा मैनुअली रूप से प्रधानमंत्री की बहुत बड़ी भूमिका होती है महाराज, क्योंकि प्रधानमंत्री सभी का अध्यक्ष होता है। तो महाराज वो चुनता है, तो अगर उसकी पार्टी में ज़्यादा बहुमत है, वो बहुमत तो होगी तभी तो प्रधानमंत्री बना है, तो उसकी संभावना बहुत ज़्यादा बन जाती है राष्ट्रपति बनने की। जैसे अभी देखा होगा मोदी जी ने दो राष्ट्रपति अपनी इच्छा के अनुसार नियुक्त किए थे और अभी चल रहे हैं महाराज, तो यही होता है। तो अब हमको इसमें क्या करना है, अब हमको पढ़ना है जितने भी महाराज पद हैं आपके, जितने भी आपके संवैधानिक पद हैं बड़े बड़े, उनके बारे में नॉर्मली टेम्परली जानकारी होना चाहिए, इनकी योग्यता क्या होना चाहिए, इनकी आयु क्या होती है, और इनकी निर्वाचन की जो महाराज विधियां हैं वो कौन से अनुच्छेद में अंतर्गत हैं, यानी कि उसमें के अंतर्गत या कौन सी अनुसूचियों के अंतर्गत इनको शक्तियां प्राप्त हैं, और जो निर्वाचन की जो प्रणाली है ये किस अनुच्छेद में आती है, तो ये प्रॉपरली जानकारी आपको नॉर्मली होना चाहिए। ऐसे ही प्रश्न पूछ लिया था पिछली बार कि इंडियन आर्मी के ब्रिगेडियर नेवी में किसके समान होते हैं, ध्यान रखना। अब यहाँ पर बात हो रही है कि जो तीन सेनाएं हैं, तीन सेनाओं में जो ये क्वेश्चन हर बार आता है महाराज, इसके पहले भी आया था, इसमें भी आ गया 2023 में, वही 2024 में भी इसी प्रकार कोई ना कोई प्रश्न पूछ लेंगे महाराज। तो पिछली बार भी आया था, दूसरी बार भी आया, तीसरी बार भी प्रश्न आ सकता है। तो कुल मिलाकर सिलेबस वही रहेगा आपका। इनका कहने का तात्पर्य, अब आपको पढ़ना क्या है, इसमें ये पढ़ना है कि जो तीनों सेना है उनके जो पद हैं तो वो पद आप आपस में कितने समानांतर हैं। यानी कि अगर मैं आपसे कहूँ कि आपकी एक पोस्ट होती है जेसीओ की, तो जेसीओ की पोस्ट का लेवल, अगर मैं नेवी में बात करूँ एयरफोर्स में, तो वो क्या लेवल होता है, उसकी पोस्ट क्या होती है, थोड़ा सा देख लेना उसमें, ठीक है महाराज। तो कहने का मतलब है कि उनके जो मुख्य अधिकारी हैं, उनकी जो पदवी होती है, उस पदवी को नेवी में क्या बोलते हैं, एयरफोर्स में क्या बोलते हैं और थल सेना में क्या बोलते हैं, थोड़ा सा नॉर्मल देख लेना। ऐसे प्रश्न आया था आपका कि द्रोणाचार्य अवार्ड किस खेल से संबंधित है। देखो इस बार द्रोणाचार्य पूछ लिया महाराज, ठीक है। अगली बार हो सकता है ध्यानचंद्र पूछ लें वो आपसे, हो सकता है कोई प्रदेश का खेल पूछ लें या किसी खेल की ट्रॉफियाँ पूछ लें या जो आयोजन होते हैं। सबसे ज़्यादा ध्यान रखना, इस बार जो प्रश्न आ रहे हैं बहुत ज़्यादा अन्य पेपरों में, वो आ रहे हैं जूनियर से संबंधित। जैसे जूनियर टीम है महाराज, ये बहुत अच्छा प्रदर्शन कर रही है भारत में, अन्य देशों को हरा देती है, लेकिन हाईलाइट नहीं हो पाती तो हमको पता नहीं रहता है, थोड़ा पढ़ लेना आप लोग। तो ऐसे भी प्रश्न पूछे गए थे पिछली बार, ऐसे ही पूछा था कि नेपाल के पीएम का नाम बताओ, नेपाल के कौन है, आप सोचने वाली बात है। इसलिए मैं हमेशा बोलता हूँ कि कोई ना कोई राष्ट्र, देखो अपने यहाँ पे प्रधानमंत्री पद होता है, अन्य देशों में राष्ट्रपति पद होता है, यानी राष्ट्रपति का मतलब होता है कि वहाँ का जो अध्यक्ष है वो राष्ट्रपति होता है, सीधी सी बात है। तो उनके नाम पता होना चाहिए। एक बार रूस के राष्ट्रपति के नाम पूछ लिया था महाराज, है ना। तो फ्रांस के याद कर लो, जो बड़े बड़े देश हैं महाराज, जो हमारे एशिया के महाद्वीप के जितने देश हैं, उनसे कोई ना कोई प्रश्न जरूर पूछ लेते हैं। क्या था कि भारत की किस देश के साथ सबसे लंबी तटरेखा है, भारत की किस देश के साथ। अब देखो मैं कल ही अपने बच्चों को पढ़ा रहा था महाराज, भारत की सीमाओं से संबंधित प्रश्न पूछते हैं कि बताओ भारत की सीमा से कितने देश लगते हैं, पहली बात। दूसरी बात, अगर मैं बोलूं कि पाकिस्तान से कितने प्रदेशों की सीमा लगती है, ये दूसरा प्रकार का प्रश्न हो गया। तो कुल मिला के यहाँ से वो कोई ना कोई जरूर पूछेंगे। तो तटीय जो रेखा है महाराज, यानी कि तटीय जो हमारे देश हैं भारत से संबंधित सटे हुए हैं। दूसरी बात, भारत से संबंधित जितनी सीमा है देशों की वो, और कौन कौन से प्रदेश, ऐसे मैं बोलूँ बांग्लादेश से कितने प्रदेश हमारे लगते हैं, पाँच लगते हैं, चार लगते हैं, तो वो आपको बताना है महाराज। तो ऐसे नॉर्मली प्रश्न यहीं से आएंगे। अब इसकी थोड़ी सी विस्तृत जानकारी ले लो आप लोग, थोड़ा संक्षिप्त भी ले लो, थोड़ा सा विस्तृत ले लो, संक्षिप्त ले लो, थोड़ा जैसा पढ़ना हो वैसे पढ़ लो, अगर टाइम हो के अकॉर्डिंग, आपके पास टाइम कम है तो बहुत महत्वपूर्ण है। अब प्रश्न यहीं से आएंगे, कोई बाहर से नहीं आएंगे। तो आपका पूरा सिलेबस तो आपके पेपर से पता चल जाता है कि अगर हमें पढ़ना क्या है महाराज, ठीक है। तो कई बार महाराज वो ये भी पूछ लेते हैं कि जितनी भी रेखा हैं प्रदेश से सटी, उनके नाम क्या है। मोहन रेखा पूछ लिया था, है ना। पाकिस्तान से भारत से कौन सी रेखा के संबंधित हम लोग मिलते हैं, अफगानिस्तान और भारत से कौन सी रेखा के उसको नाम क्या देते हैं, तो देख लेना आप लोग, उस हिसाब से पढ़ लेना। दक्षिण भारत में किस देश के साथ समुद्री सीमा लगती है, कहने का मतलब ये है महाराज, तो सबको पता है कि श्रीलंका। तो ऐसे प्रश्न मैं क्या बोल रहा हूँ कि आप सीमाओं से संबंधित पढ़ लेना, यहाँ से कोई ना कोई प्रश्न जरूर पूछेंगे। ऐसे ही उन्होंने पूछा श्री हरिकोटा किस राज्य में है। देखो ये प्रश्न आपका सामान्य के बड़े महत्वपूर्ण प्रश्न है, और ध्यान रखना श्री हरिकोटा ही नहीं, वो आपसे ये भी पूछ सकते हैं कि अभी जो सूर्ययान और चंद्रयान छोड़े गए हैं महाराज, इनके बारे में जरूर पढ़ लेना, कोई ना कोई प्रश्न जरूर पूछेंगे करंट अफेयर्स के रूप में, क्योंकि देश की गौरव की बात है, उन्नति की बात है, और फिर चुनाव भी चल रहा है हमारे, इलेक्शन भी चल रहा है हमारे, तो पक्की बात है कि वो उस हिसाब से प्रश्न भी बनाते हैं राजनीतिक रूप से। तो ये इसमें कहीं ना कहीं भाजपा की बड़ाई है, प्रसन्नता है कि इनके कार्यकाल में ऐसा हुआ है, तो पक्का के प्रश्न देंगे महाराज, ध्यान रखना। तो राम मंदिर, तीन सौ सत्तर धारा, कोरोना से संबंधित, इसके बाद अभी जो जो योजनाएँ लागू हुई हैं या जो परिवर्तन हो गए हैं आरक्षण बिल महिलाओं के लिए, ऐसे बहुत सारी प्रश्न हैं जो इस बार करंट अफेयर्स में वो डाल सकते हैं। बहुत सारी योजना है हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी की, उनसे संबंधित प्रश्न पूछ सकते हैं आपसे। ऐसी एक प्रश्न था अठारह सौ सत्तावन के बाद कब तक अंग्रेजों ने शासन किया। अब देखो यहाँ पर कहने का अब देखो अंग्रेजों से संबंधित प्रश्न कौन कौन से आते हैं वो देख लो। जितनी भी इनके बाईस राय हैं कोई ना कोई प्रश्न पूछ लेते हैं। भारत ने, अंग्रेजों ने भारत में किस माध्यम से प्रवेश किया, तो व्यापारिक रूप में इन्होंने प्रवेश किया था। सबसे पहला वाइसराय कौन था, सबसे पहला बंगाल गवर्नर कौन था। इसके बाद बंगाल से भारत, बंगाल से दिल्ली कब राजधानी स्थानांतरित हुई महाराज। जो बड़े बड़े मुद्दे हैं और बड़े बड़े महाराज जो टॉपिक हैं, इन पर थोड़ा सा फोकस कर लेना आप लोग। ऐसे प्रश्न कई बार पूछे गए हैं, कई बार पूछे गए हैं कि भारत का प्रथम शिक्षा मंत्री कौन था, भारत का प्रथम अंग्रेजों के समय गवर्नर कौन था, भारतीय जो था जो, इस प्रकार के प्रश्न वो महाराज पूछ लेते हैं। तो इस पर आपको फोकस करना पड़ेगा। अंग्रेजों से संबंधित यानी कि जो उस समय महाराज घटना घटी, जैसे बहुत सारे आंदोलन हो गए, गांधी जी ने बहुत सारे आंदोलन चलाए, ऐसे ही सुभाष चंद्र बोस थे, खुदीराम बोस थे, इनको कब फांसी हुई महाराज, इनकी आयु क्या थी उस समय, एक किस संगठन से जुड़े हुए थे और इन पर कौन सा केस लगा हुआ था, कौन से अंग्रेज की हत्या हुई थी। तो नॉर्मली सिलेबस वही है, यहाँ से आप लोग पढ़ रहे हैं ना। अब आप बोलोगे कौन सी बढ़िया तो हमको भी पता है, लेकिन महाराज ध्यान रखना आपको तो बहुत कुछ पता है, इसलिए आप बहुत कुछ पढ़ोगे, लेकिन मैं इसलिए बता रहा हूँ जो मैं बता रहा हूँ मुझे समझ पढ़ लेना। पच्चीस से तीस परसेंट की गारंटी आराम से महाराज वीडियो को देखने के बाद आराम से मार दोगे, मैं गारंटी कह सकता हूँ आप लोगों से। इसके बाद एक प्रश्न था आपका इसमें, हिमाचल प्रदेश के सीएम कौन है, ठीक है। तो प्रदेशों के सीएम तो चलो ठीक है, राज्यपाल और उपराज्य उपराज्यपाल बहुत ज़्यादा पूछे गए हैं, ध्यान रखना। जो एसएसजीडी का पेपर आया था इसमें उपराज्यपाल भी पूछे गए हैं, उप मुख्यमंत्री भी पूछे गए हैं, क्योंकि मेन तो सबको पता होता है कि कौन से प्रदेश के कौन से मुख्यमंत्री है। मीडिया में खूब हवा हवाई होती है महाराज, खूब चर्चित होता है, खूब चर्चा होती है, उन पर डिबेट होती है, लेकिन उप मुख्यमंत्री, उप प्रधानमंत्री, उपराज्यपाल, इन पर चर्चा कम होती है। यानी कि ये ज़्यादातर बंदे ऐसे बंदों से ज़्यादातर प्रश्न पूछे जाते हैं जिससे बंदा थोड़ा सा अनभिज्ञ हो तो उसकी जानकारी उसको कम हो महाराज, ठीक है। तेलंगाना की राजधानी क्या है बताइए। तो अब इससे मैं समझे बात करूं, अभी ये तो चलो तेलंगाना की राजधानी हो गई, आपसे वो ये भी पूछ सकते हैं कितने केंद्र शासित प्रदेशों की राजधानियां, इसके बाद वहाँ के राज्यपाल उपराज्यपालों के बारे में जानकारी ले सकते हैं वो। ऐसे ही वो किसी भी देश की राजधानी आपसे पूछ सकते हैं, तो ध्यान रखना ये आपका विषय है बड़ा महत्वपूर्ण जो मैं बात कर रहा हूँ, ध्यान से सुनना, यहाँ से पढ़ लो, जो मैं बोल रहा हूँ उसको टिक मारते जाओ आप लोग। वैसे प्रश्न है आप लोगों के पास पहले से। दक्षिण भारत में किस देश के साथ समझ, चलो ठीक है तो हो गया। इसके बाद अगला प्रश्न है कान्हा नेशनल पार्क किस पशु के लिए प्रसिद्ध है। देखो प्रश्न घुमा दिया उन्होंने, वैसे पहले क्या पूछते थे, पहले पूछते किस राज्य में स्थित है, लेकिन इस बार क्या पूछ लिया, किस पशु के लिए प्रसिद्ध है, ध्यान रखना। अब वो ये भी पूछ सकते हैं, घनत्व भी पूछ सकते हैं, उसका क्षेत्रफल भी पूछ सकते हैं। इसके बाद वो ये भी पूछ सकते हैं कि उस जहाँ पर राष्ट्रीय उद्यान है वहाँ पर किस प्रदेश की सीमा लगती है, तो कई प्रकार के प्रश्न पूछ सकते हैं। या कौन से वन्य जीव अभ्यारण्य में कौन से वन्य जीव जाना है ये भी पूछ सकते हैं, या कोई नए लाए गए हों तो वो भी पूछ सकते हैं। पिछली बार चीता का प्रश्न पूछ लिया था कि जो नरेंद्र मोदी जी थे वो चीता चीता कहाँ से लाए थे महाराज, ऐसे भी पूछ लिया था। प्रधानमंत्री को कौन नियुक्त करता है, प्रधानमंत्री को कौन नियुक्त करता है, ठीक है, तो राष्ट्रपति करते हैं महाराज। तो ये पिछली बार प्रश्न पूछा गया था आपसे। ऐसे ही और सारे प्रश्न हैं। 2021 में इक्कीस में अर्जुन पुरस्कार किसे दिया गया, 2021 में अर्जुन पुरस्कार किसे दिया गया। अब देखो महाराज ये हो गई 2021 की बात, ये बात पेपर कब होगा आपका 2023 में। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है वो एक दो साल पीछे का भी पूछते हैं, वो 2022 का भी पूछेंगे, इक्कीस का भी पूछते हैं। तो हमेशा मैं Current Affairs में बंदों से बोलता हूँ कि आप Current Affairs करंट का पकड़ के मत रखो, एक दो साल पीछे भी जाओ महाराज। ऐसे अभी बहुत सारे भारत रत्न मिले हैं चार व्यक्तियों को, तो वो कौन कौन है और वो किस कार्य क्षेत्र में अग्रणी थे, यानी कि वो स्पेशलिस्ट थे इसलिए उनको दिया गया, उन्होंने ऐसा कौन सा अच्छा काम किया था और वो किस क्षेत्र से संबंध रखते थे, ऐसे प्रश्न भी पूछे जा सकते हैं। तो बहुत सारे प्रश्न में ज़्यादा चर्चा नहीं कर पाऊंगा, लेकिन मैं आप लोगों को संकेत रूप में समझा रहा हूँ। कैसे पूछ लिया था बताओ डीआरडीओ किसके अंतर्गत आता है, समझो महाराज। तो आप ध्यान रखना जितने भी रक्षा अनुसंधान केंद्र हैं हमारे, जितने भी हमारे सर्च केंद्र हैं, उनसे संबंधित प्रश्न पूछते हैं। हो सकता है कोई चर्चित वैज्ञानिक को उसका नाम पूछ लें, हो सकता है कि अभी वित्त मंत्री कौन है ये भी पूछ लें, हो सकता है कि एस जो हमारे आर्थिक फाइनेंशियल यानी कि एसबीआई बैंक उसके चीफ कौन है, अभी रिजर्व बैंक को कौन देख रहा है, कौन उसका अध्यक्ष है, ऐसे प्रश्न पूछ जाएंगे, पढ़ लेना आप लोग, ठीक है। सोने के लिए कौन सी खान है, सोने के लिए कौन सी खान फेमस है, कहाँ पर है, ये उड़ीसा से संबंधित एक प्रश्न था पिछली बार, ये पूछ लिया था। अशोक के चक्र कहाँ से लिए गए हैं, ये भी पूछे थे। लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष, लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष, अब बात समझो, इसका मतलब क्या है कि भैया वो कहीं से भी कुछ भी पूछ सकते हैं। इसका मतलब क्या है, सिलेबस वही है, लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष ही पूछ लिया, अभी पूछेंगे वर्तमान अध्यक्ष कौन है। हो सकता है वो ये पूछ लें कि 1990 में कौन थे। ऐसे ही प्रश्न पूछा था कि करगिल के समय भारत के जनरल कौन थे, यानी कि आर्मी जनरल कौन थे उस समय, सेना अध्यक्ष कौन थे, ये भी पूछ लिया था, ठीक है प्रभु। तो सीडीएस से संबंधित प्रश्न पूछेंगे, तीनों सेनाओं से संबंधित प्रश्न पूछेंगे, बहुत सारी बातें हैं महाराज, एक छोटे से वीडियो में बता नहीं सकता। एक नॉर्मल प्रश्न है, मैं आप लोग थोड़ी शक्ति देने आया था कि आप लोगों को कॉन्फिडेंस बढ़ जाए। मैं फिर से बोल रहा हूँ, नब्बे परसेंट बंदे पेपर में पास होंगे, लेकिन पास होना हमारा उद्देश्य नहीं होना चाहिए, हमारा उद्देश्य होना चाहिए फाइनली हमें मेरिट में आना, यानी कि फाइनल जो मेरिट है साक्षात्कार के बाद आती है उसमें जाना आपका मुख्य उद्देश्य होना चाहिए महाराज, ठीक है। तो ये आपका उद्देश्य होना चाहिए। तो आप खुश मत हो जाना बाईस परसेंट करके कि भैया हमको बुला दिया, हमारा नंबर आ गया। एक बात और है, एक बात बताता हूँ, अगर आपके लगभग साठ नंबर भी हैं धर्मशास्त्र में और साक्षात्कार आप अगर बहुत अच्छे से निकालते हो तो आपकी पूरी संभावना होती है कि आप बन ही जाओगे। वो आर्मी जो महाराज एक ऐसा विभाग है जिसमें ध्यान रखना सबसे सरल प्रोसेस होता है भर्ती होने का, सबसे सरल प्रोसेस होता है। इसमें भी भर्ती नहीं हो पाओगे तो किसमें भर्ती हो जाओगे, सोचने वाली बात है महाराज, ठीक है। आर्मी में ज़्यादा वो लोग होमवर्क नहीं करते, अभी जो पेपर आएगा देख लेना आप लोग, बिल्कुल नॉर्मल आएगा, कुछ ज़्यादा खास नहीं आएगा।
लेकिन समस्या ये आती है कि हम उसी को नॉर्मल को अच्छे से नहीं कर पाते हैं, पढ़ नहीं पाते हैं, फिर हम लंबी लंबी हाँकते हैं। एक बात और बता रहा हूँ, ध्यान रखना, जैसे बता रहा हूँ मैं आप लोगों को कि बहुत सारे बंदे दलालों के चक्कर में ना फंसे, बिल्कुल भी एक रुपया नहीं, एक रुपया नहीं लगता है। बहुत सारे बंदों ने इस बार भी आलतू फालतू पैसे दिए हैं दलालों को, जो कि सेना से उसका कोई संबंध नहीं होता है, और घर वालों को परेशान करते हो आप लोग, जमीन बेचते हो, पैसा देते हो, इस पर भी ध्यान रखें बहुत सारे छात्र। ठीक है, एक वीडियो था, आप लोग कमेंट जरूर करना ये वीडियो आपको कैसा लगा। नॉर्मली मैं प्रश्न लाया था आप लोगों के सामने और समझाने का प्रयास कर रहा था कि आपका सिलेबस क्या रहेगा, किस टाइप का रहेगा, किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाएंगे। मैं फिर से बोल रहा हूँ, प्रश्न बहुत नॉर्मल आएंगे, एवरेज आएंगे। बस बात यह है महाराज, आपका एकाग्र मन, आपका चित्त कितना आपके पास रहता है, कितना समझ पाते हो। सामान्य ज्ञान खाली वो ये देखते हैं कि आप इस परिवेश से कितना संबंध रखते हो, कहीं मंदिर में ही नहीं बैठे रहे महाराज आप, इसके अलावा दुनिया देखी कि नहीं देखी है, अभी देश में क्या चल रहा है। क्योंकि जब आप भर्ती हो जाते हो तो उस समय आपका अच्छे से लो ऑफिसर से मिलना होता है, अच्छे राजनीतिक व्यक्तियों से मिलना भी होता है। कई बार आपको कुछ पावर दे के महाराज भेज दिया जाता है कि जाओ वहाँ पर मीटिंग करके आओ, बाहर चले जाओ, विदेश में चले जाओ, ऐसा भी होता है, विदेश जाने का भी मौका मिलता है। तो उस समय आपका जो I Q है वो कितना खुला हुआ है, खुला हुआ है और कितना नॉलेज है, आपको बात करने का तरीका आता है कि नहीं आता है। इसलिए महाराज वो सामान्य ज्ञान आपसे ज़रूर पूछते हैं, क्योंकि आपकी पोस्ट एक ऐसी पोस्ट है महाराज जो सम्मानजनक है। हाँ, इतना हम मानते हैं कि ज़्यादा पावर आपको है नहीं, हर एक पोस्ट पे पावर होता है, लेकिन आपको ज़्यादा पावर नहीं दिए गए, खाली आपको ये दिया गया कि आप अपना काम करो और जो एक छोटा सा क्षेत्र है आपका उसको अच्छे समृद्ध बना के रखो। RTJCO को बस अलग से कोई पावर नहीं दिया गया महाराज, ये तो मैं जानता हूँ। ठीक है, तो वीडियो था आप लोगों के लिए बड़ा महत्वपूर्ण था। कमेंट जरूर करना वीडियो कैसा लगा, इसके बाद आप किस बात पर वीडियो बनाना चाहते हो उसके लिए आप लोग कमेंट कर सकते हो। एक बात और कहना चाहूँगा, जो बंदे 2024 की तैयारी कर रहे हैं अगली बारी, तो जिनके पास महाराज डिग्रियाँ नहीं है, डिप्लोमा नहीं है, वो कॉल कर सकते हैं। कॉल ना करके वो व्हाट्सएप मैसेज मुझे करें, अपनी समस्या लिखें, उनके लिए हम बेहतरीन मार्गदर्शन कर सकते हैं अपने व्हाट्सएप के माध्यम से, यूट्यूब चैनल के माध्यम से, कि उनका समय भी खराब ना हो महाराज, और डेट निकल जाती है एडमिशन की, आपको पता नहीं चलता है, तो आप समय पर एडमिशन ले लें। जय हिंद, वंदे मातरम।